लोगों के लिए अब महेंगे स्मार्टफॉन खरीदना आसान होगा। दिगजी कॉमर्स कमपणी अमेजन इसके लिए लोन देगी। यहाँ कमपणी बांकों, पितियस अंस्थानों और क्रेडिट रेटिंग कमपणीों से गट जोड़ कर रही है। इसकी मदद से ग्राहकों को क्रेडिट पर मोबाइल खरीदने के विकल्प दिये जाएंगे। वे अपनी सुविधा के अनुसार फोन का भुकतान कर पाएंगे। अमेजन स्मार्टफॉन ब्रेंग्डों को चुनने का दाइरा बढ़ाने पर भी काम कर रही है। इन तमाम कदमों के जरिये कमपनी इस केटेगरी में अपनी पोहँच बढ़ाना जाती है। अमेजन इंडिया के डाइरक्टर केटेगरी मेनेजमेंट नूर पटेल ने कहा, हमने एक बात पर ध्यान दिया है। जैसे ही हम ग्राहकों को खरीदारी में समर्थ बनाने के लिए कोई पहल करते हैं, ब्रेंग्डों की विक्री रफ्तार पकड़ लेती है। ज्यादा तर मुबाइल फोन कमपनियों ने ग्राहकों की खरीदारी की ख्रीदारी की ख्रीदा बढ़ाने के लिए इस तरह के प्लान शुरू किये हैं। ये कमपनिया इन स्कीमों में अपने निवेश पर बहतर रुटन देख रही हैं। पटेल ने बताया कि औसतन तीन में से एक ग्राहक नो कॉस्ट इमाई पर स्मार्टफोन खरीता है। जबकि पांच में से एक खरीद एक्सचेंज ओफि में होती है। अमेजन इंडिया पर प्रीमियम स्मार्टफोन केटेगरी 25,000 रुपए से अधिक में मांग बढ़ी है। पिछले साल के मुकाबले जनवरी मार्च के दौरान इसमें करीब 33 प्रतिशत का निफा हुआ है। वही सामानिय स्मार्टफोन 10,000 रुपए से 25,000 रुपए के बीच की मांग में इसी अवधी के दौरान 40 फीस अधी की बढ़ोतरी हुई है। इसके चलते इस साल के अंतक देश में स्मार्टफोनों के औसक बिक्री मूलिय में 18 फीस अधी से ज्यादा की बढ़ोतरी के आसार है। ये बढ़कर 120 डॉलर और 210,000 रुपए तक पहुँच सकते हैं। पेल ने कहा हमने स्मार्टफोन की औसक बिक्री मूलिय में शिफ्ट किया है। पारतिय ग्राहकों की आकांक्षाओं को पूरा करने के लिए स्मार्टफोन की एफोडेबिलेटी पर टागेट करने की जरूरत है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेर, कमेंट और हाख सब्सक्राइब करना न भूले।